इस वीडियो में एक निया मस्टर्स पोग्राम के बारे में बात करूंगा कौन-कौन ये पोग्राम जोइन कर सकता है वो सारे डोमेन के बारे में बात करूंगा Eligibility criteria क्या है बात करूंगा Financial Assistance के बारे में बात करूंगा एप्लिकेशन सीज इंपर्ठेन डेट यह है सारे चीज लेके मैं इस वीडियो में सारी इंफॉर्मीशन दूगा तो इसलिए यह वीडियो मिस्त ना करें और यह वीडियो एं तक ज़ुरूर देखिएगा okay so please stay connected with me and stay connected with my youtube channel and if you think that this video is very useful so please hit the like button and those who are new to my youtube channel so please subscribe my youtube channel and press the bell icon so that you will get notification when i will upload any videos regarding it admissions near programs एक जोडपूर का एक पोग्राम है ये पोग्राम के बारे में बात करूंगा इस पोग्राम के बारे में बात करूंगा ये पोग्राम कौन सरा है तो सारे information इस वीडियो में डिस्कूस करूंगा इस पोग्राम का नाम है इसमें MSC in computational social science ये एक interdisciplinary subject है इसमें social science भी है इसमें mathematics भी है इसमें computer science भी है और ये जो intersectional जो area है ये है computational social science the students were from social science background the students were from science background all of you are eligible for this program if you have bachelor's you have good cgpa तो you can come you can join in this program right तो guys ये जो program है ये interdisciplinary program है यह पे artificial intelligence है data science है सब कुछ इस एक सद जुड़ा हुआ है तो ये बहुत ही इंपोर्टेंट एक program है and IIT Jodhpur already announced that they will take students okay for 2023-2024 seasons okay and this is a very new program okay this is a very new program so you will get all the necessary valuable information through this video so stay connected with me right so if you need any help regarding application process application form fill up and so on you can connect with me so you can contact with me so guys ये जो पोग्राम है ये पोग्राम शोला डिपार्टमेंट का है शोला मीन्स स्कूल अब लिवरल आट्स शॉट फ्रम सोला okay school of liberal arts of IIT Jodhpur okay ये जो डिपार्टमेंट है ये डिपार्टमेंट एक नया पोग्रम स्टार्ट किया in 2022 2022 में ये लोग एक नया पोग्रम स्टार्ट किया ये पोग्रम का नाम क्या है डिस्क्रिप्शन बॉक्स से वहां पे में कॉपी पेस्ट करके लिंक में पोस्ट करोगा ये जो लिंक कब तक ओपिन रहेगा दा ओनलाइन लिंक विल रिमें एक्टिव तिल ट्वेंटी मर्च मर्च 20 मर्च तक ये लिंक एक्टिव रहेगा ठीके तो एप्लिकेशन फीज कितना है 300 पर जेनरेल केंडिटेट्स जेनरेल EWS काटेगोरी ओबीसी केंडिडेट्स एंड एस्टी पीडॉड केंडिडेट्स पर दें 350 पर तो ये एप्लिकेशन फीज के बारे में बात कर लिया आप में बात करूंगा सबसे ज्यादा important है वह financial assistance you can see this the students the candidates selected candidates the valid score may get fellowship may get fellowship may get fellowship okay based on the funding available yes the reason is अभी तक सब IIT इसके बारे में बाद नहीं गया जो प्रिमियर इंस्टिटूट है प्रिमियर इंस्टिटूट मतलब IIT Bombay यह जो सारे इंस्टिटूट है IIT Bombay अनौंचे फेलोसिप ओ स्तूदें टोस्टिटीट्टें इंस्टिट्टूट इंस्टिटूद इंस्ट्वजनीर इंस्टूटक्ष चेजियर गय तो बट यहां पर गेट मेंडेटरी नहीं है यह जो सारे डेगरे हैं if you have 3-4-year अंडर्ग्रेजुएट डेगरे इन में से एक पोग्रम से अगर आप हो तो यह पोग्रम में आप अपलाई कर सकते हों कितना पर्सेंटेज चाहिए 60 पर्सेंट 60 पर्सेंट और 60 पर्सेंट चाहिए तो यह सबसे इंपोर्टेंट इन्फोर्मेशन है फेलोसिप मिल सकता है और आप दैंप स्योर दोज विल क्वालिफाई विद गेट स्कोर देविल गेट फेलोसिप क्योंकि यह एमहर्ड और एमोई फंडेड एक्जाम है ओके गेट एक्जाम एमोई एद्जाम पले बेना ओके प्षिखंगWow ऊगेट वंहर्ड और येlor सटेंट केmeeड़ फेलोप्न मिनिस्ट्री और ओमना मेलनां ऊंग causing डौन मैंट हिए फेलोसिप्ट का मिनिस्ट्री और थेलोप्नन के नहीं सब्द्रश्ट पकुराना ओध्याट सेग्रमन और स्थेलोसि अभी इसका नाम चेंज हुआ है, अभी Education Ministry का नाम है, Ministry of Education, चोटा ऐसा नाम है, तो the students who will qualify with GETScore, they can apply, they will get fellowship and यह बहुत ही बढ़िया information है, Please, share this video with your friends, now I will talk about important dates, look, application कशचे start होगा, from 5th February, already it has been started, right, today is 9th, तो closing date, 20 March, okay, scrutiny, applications and shortlisting for test and interview, 10th April, 10th April में, वो सारे कम चाहिए, okay, exam date and selection and interview, 16th April, okay, declaration of the result, 28th April, okay, declaration, result of the second list, 9th April, last date of payment and, last date of payment and fees or blocking seat, अच्छा, blocking seat, okay, 19th May, admission close, 20th May, तो में के अंदर यह खतम हो जाएगा, ठेक है, में के अंदर, तो यह सारे important dates है, okay, if you want to, यह में दिखा देढ़ा हो एक बार, okay, you can see this, okay, यह सारे important dates है, you can check it, तो if you want to see this information, if you need this information, you can contact me through my mail or my WhatsApp number, whatever, the media, you can use to contact with me, okay, तो यह सारे information है, and I wanted to share all this information with you, यह बहुत ही एक important program है, तो आप सब इस program में अप्लाइ करिये, यह बहुत ही इस program है, right, तो I think this will help you and one thing I want to tell you, तो one of my student, okay, actually, she shared this information with me, okay, तो I am busy with my, I started with my PhD, okay, but she shared me this information, okay, so, actually, the student who, who, who gave me this information, actually, she is pursuing master's program in the IID, Jodhpur, in digital humanities, right, okay, I can not take her name, but, yes, that is the information and thank you, so, जाहिंत, बंदे मातन, आवanie सुन मात्वा खाभन Zukunft सब वें सक्भान आभाई भीजु oh,